Welcome back everyone, welcome to Civil Services Study. UPSC Civil Services Prelims 2021 की टेस्ट सीरीज चल रही है। 42 टेस्ट कंप्लीट हो गए थे अभी तक, यह है टेस्ट नंबर 43। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ठीक है, फोकस करेंगे करंट अफेयर्स के प्रश्नों पर। देखिए जो टेस्ट सीरीज चल रही है यूपीएससी सिविल सर्विसेज की, इसकी प्लेलिस्ट बना रखी है हमने, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर 1 से लेकर 43 तक पहुँच सकते हो। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो बैक टू बैक सबका रिवीजन करते रहिए। ठीक है, तो प्रश्न क्रमांक संख्या 1 का उत्तर दीजिए। तो निम्नलिखित कथनों पर विचार करना, दो स्टेटमेंट है यहाँ पर बताने के इनमें से कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है, हर घर जल लक्ष्य को प्राप्त करने वाला गोवा जो है ना, गोवा भारत का प्रथम राज्य है और वर्ष 2019 के शुरू में किए गए जल जीवन मिशन का उद्देश्य 2024 तक दक्षिण भारत के सभी ग्रामीण घरों में पाइपलाइन जलापूर्ति सुनिश्चित करना है। क्या जल जीवन मिशन की बात हो रही है तो भाई पूरे भारत में करेंगे ना, गलत है। दूसरा स्टेटमेंट दक्षिण भारत क्यों इंडिकेट कर रहा है ये, पहला वाला सही है, गोवा ही है, वन ओनली। तो देखिए कथन एक सही है, दो गलत है, क्योंकि हाल ही में जो है गोवा ग्रामीण क्षेत्रों में 2.30 लाख ग्रामीण परिवारों को सफलतापूर्वक 100% कार्यात्मक घरेलू नल कनेक्शन उपलब्ध कराकर देश का पहला राज्य बन गया। ठीक है, हर घर जल वाला। जल जीवन मिशन की घोषणा अगस्त 2019 में प्रधानमंत्री मोदी द्वारा की गई थी। इस मिशन का प्रमुख उद्देश्य क्या है? 2024 तक भारत के, न कि केवल दक्षिण भारत के, तो भारत के सभी ग्रामीण घरों में पाइप जलापूर्ति यानी घर हर घर जल को सुनिश्चित करना। ठीक है, इस मिशन की प्राथमिकता देश भर के सभी भागों में सुरक्षित पेयजल उपलब्ध कराने की है। प्रश्न क्रमांक संख्या 2 पर आ जाइए। श्रीनेक्स 20 के संबंध में कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर। श्रीनेक्स 20 भारतीय नौसेना और श्रीलंका की नौसेना के बीच संयुक्त रूप से आयोजित होने वाला वार्षिक द्विपक्षीय एक समुद्री अभ्यास है। श्रीनेक्स 20 समुद्री अभ्यास श्रीनेक्स 20 का 8वां संस्करण श्रीलंका में आयोजित किया गया है, श्रीलंका के त्रिंकोमाली में। एज ए एग्जामिनर अगर आप इस प्रश्न को सेट करते तो कहाँ उल्टा फुल्टा कर सकते थे आप, यहाँ पर भी कर सकते थे, क्या पता है भारत में आयोजित हुआ हो, श्रीलंका में ना हुआ हो। ठीक है, आठवां ना हो, सातवां हो। ठीक है, भारत की नौसेना या श्रीलंका की जगह पता चले सिंगापुर की नौसेना हो, तो पढ़ा होगा तभी होगा। फिलहाल करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। तो देखिए श्रीनेक्स 20 भारतीय नौसेना और श्रीलंका की नौसेना के बीच संयुक्त रूप से आयोजित होने वाला वार्षिक द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास है। इसका उद्देश्य है परस्पर अंतर संचालनशीलता को बढ़ावा देना, आपसी समझ को और ज़्यादा परिपक्व करना तथा दोनों नौसेनाओं के बीच, दोनों देशों की नौसेनाओं के बीच बहुआयामी समुद्र संचालन के लिए सर्वोत्तम प्रथाओं तथा प्रक्रियाओं का आदान प्रदान करना। ठीक है, उन्नीस से इक्कीस अक्टूबर 2020 तक भारतीय नौसेना और श्रीलंका की नौसेना के बीच समुद्र हाँ, संयुक्त वार्षिक द्विपक्षीय समुद्र अभ्यास श्री नेक्स्ट ट्वेंटी का आठवां संस्करण, कौन सा आठवां संस्करण त्रिंकोमाली श्रीलंका में आयोजित किया गया। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। हाल ही में हाल ही में bending the curve bending the curve the restorative power of planet ठीक है बेस्ड डाइट नामक रिपोर्ट निम्नलिखित में से किस संस्थान या संगठन ने जारी की है? फिर से पढ़ देते हैं। Bending curve the restorative power of planet based diet नामक रिपोर्ट निम्नलिखित में से किस संगठन ने जारी की है? विश्व स्वास्थ्य संगठन ने नहीं की है, यूनिसेफ ने नहीं किया, भारतीय खाद्य निगम ने नहीं किया, फिर किसने किया? वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड ने। डी है इसका आंसर। तो 9 अक्टूबर 2020 को वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड द्वारा बेंडिंग कर्व द रिस्टोरेटिव ठीक है power of planet based diet नामक रिपोर्ट जो है प्रकाशित की है। रिपोर्ट में एक देशों और छः क्षेत्रों में खाद्य उपभोग के पैटर्न और पचहत्तर देशों के राष्ट्रीय दैनिक आहार दिशा निर्देश का जो है विस्तृत विश्लेषण प्रस्तुत किया गया है। इसमें प्रत्येक देश और क्षेत्र के लिए विभिन्न पर्यावरणीय एवं स्वास्थ्य संकेतकों पर आहार के प्रभावों का मूल्यांकन किया गया है। तो नाम याद रखना, एक बड़ी सी रिपोर्ट है और किसने? डब्ल्यू डब्ल्यू एफ ने जारी की है। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। विश्व बैंक के अनुसार वैश्विक गरीबी से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर। 1.90 अमेरिकी डॉलर से यदि कोई व्यक्ति कम कमाता है तो विश्व बैंक कहती है वो अत्यधिक गरीब है, ठीक है, एक्सट्रीम पॉवर्टी। विश्व बैंक के अनुसार वर्ष 2019 में प्रत्येक 10 लोगों में से एक व्यक्ति अत्यधिक गरीब है। विश्व में सर्वाधिक गरीब जनसंख्या उप सहारा अफ्रीका क्षेत्र में निवास करती है। क्या बताइए कौन सा करेक्ट है? 1.90 डॉलर, एक डॉलर में अभी तिहत्तर रुपये चल रहे हैं, ठीक है, यानी 140 से कम कमा रहा है तो अत्यधिक गरीब है, वर्ल्ड बैंक कहती है, एक्सट्रीम पॉवर्टी है, ठीक है, एक्सट्रीम पॉवर्टी की लाइन में है वो बिल्कुल करेक्ट है। अब 140 से कम कमा रहा है, ठीक है, क्या होता है 140 में आजकल? विश्व बैंक के अनुमान के अनुसार वर्ष 2019 में प्रत्येक 10 लोगों में से एक व्यक्ति अत्यधिक गरीब है। दूसरा स्टेटमेंट भी करेक्ट है। और बिल्कुल विश्व में सर्वाधिक गरीब जनसंख्या उप सहारा अफ्रीकी क्षेत्र में निवास करती है। तो तीनों के तीनों करेक्ट हो गए। इसका आंसर हो जाएगा option number C one two three.
तो सारे के सारे करेक्ट हैं। विश्व बैंक कहती है कि 1.90 अमेरिकी डॉलर प्रतिदिन से अगर कोई कम कमा रहा है तो अत्यधिक गरीब है वो। विश्व बैंक के अनुसार वर्ष 2019 में प्रत्येक 10 लोगों में से एक व्यक्ति अत्यधिक गरीब है, ठीक है, एक्सट्रीम पुअर है। विश्व बैंक में सर्वाधिक गरीब जनसंख्या, सॉरी, विश्व में सर्वाधिक गरीब जनसंख्या उप सहारा अफ्रीका क्षेत्र में निवास करती है। अलग से प्रश्न एक नंबर दो नंबर में पूछा जा सकता है, पीसीएस की परीक्षाओं में याद रखना है, दूसरे कॉम्पिटेटिव एग्जाम में। वर्ष 1990 में वैश्विक गरीबों के आधे से अधिक पूर्वी एशिया और प्रशांत क्षेत्र से थे। दुनिया के 27 सबसे गरीब देशों में से 26 उप सहारा क्षेत्र से थे और वर्ष 2002 में दुनिया के गरीबों का सिर्फ एक चौथाई इस क्षेत्र से था, ठीक है। अब देखिए वर्ष 2015 तक 50% से अधिक गरीब इस क्षेत्र में क्या हालत हो गई है वर्तमान में। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। दो स्टेटमेंट हैं, ये बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है कुल प्रजनन दर टी एफ आर, ठीक है, यानी टोटल फर्टिलिटी रेट, एक महिला के उसके पूरे जीवन काल में जन्म लेने वाले या जन्म लेने की संभावना वाले कुल बच्चों की संख्या को प्रदर्शित करता है। प्रति महिला लगभग 2.1 बच्चों के कुल प्रजनन दर को प्रतिस्थापन प्रजनन दर कहा जाता है क्या? अब यहाँ देखिए 2.1 सही ना होकर क्या पता 1.1 सही हो, लेकिन 1.1 गलत है, ये 2.1 ही सही है। हाँ, दोनों के दोनों करेक्ट हैं, स्टेटमेंट सी है इसका आंसर, ठीक है। तो कुल प्रजनन दर टोटल फर्टिलिटी रेट जो है एक महिला के उसके पूरे जीवन काल में जन्म लेने वाले या जन्म लेने की संभावना वाले कुल बच्चों की संख्या को संदर्भित करता है। प्रति महिला लगभग 2.1 बच्चों के कुल प्रजनन दर को प्रतिस्थापन यानी कुल प्रजनन दर कहा जाता है, ठीक है, रिप्लेसमेंट टी एफ आर। फिर से पढ़ दें क्या, प्रति महिला लगभग 2.1 बच्चों के कुल प्रजनन दर को प्रतिस्थापन कुल प्रजनन दर कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा भारत सरकार के डाक विभाग का काम नहीं है? क्या डाक विभाग जमा स्वीकार कर सकता है? क्या डाक विभाग जीवन बीमा कवर दे सकता है? वृद्धावस्था पेंशन जैसी नागरिक सेवाएं उपलब्ध करा सकता है क्या? ऑनलाइन सिक्योरिटी ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म के रूप में कार्य कर सकता है क्या? सॉरी, ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म के रूप में कार्य कर सकता है क्या? नहीं कर सकता। जीवन बीमा कवर तो करा ही रहा है, जमा स्वीकार कर ही रहा है, वृद्धावस्था पेंशन जैसी नागरिक सेवाएं भी उपलब्ध करा रहा है, ठीक है, ये नहीं करता। ऑनलाइन सिक्योरिटी ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म के रूप में काम नहीं करता भारत का डाक विभाग।
तो भारतीय डाक विभाग के कार्य कौन कौन से हैं? भारतीय डाक का मूल काम है डाक वितरित करना, ठीक है। इसके अलावा यह लघु बचत योजनाओं के तहत जमा स्वीकार करने, पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस, ठीक है, और क्या करता है, ग्रामीण डाक जीवन बीमा निगम के तहत जीवन बीमा के तहत जीवन बीमा कवर प्रदान करता है, बिल संग्रह करता है, प्रपत्रों की बिक्री सेवाएं प्रदान करने का काम करता है। नहीं करता तो क्या ऑनलाइन सिक्योरिटी ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म के रूप में काम नहीं करता। प्रश्न क्रमांक संख्या सात पर आ जाइए। रानी की बावड़ी, रानी जी की बावड़ी से रिलेटेड दो स्टेटमेंट है यहाँ पर। देखिए, रानी जी की बावड़ी रानी नाथावती द्वारा निर्मित एक प्रसिद्ध सीढ़ीदार बावड़ी है। अगर आपने देखी होगी पीके तो उसमें बैठा देखा होगा आमिर खान को, ठीक है। यह बहुमंजिला बावड़ी गुजरात में अवस्थित है। बताइए क्या है करेक्ट, कौन सा सही है इसमें? देखिए पहला वाला सही है, रानी जी की बावड़ी रानी नाथावती द्वारा निर्मित एक प्रसिद्ध सीढ़ीदार बावड़ी है। राजस्थान की धरोहर है ये, गुजरात में नहीं है, ठीक है। केवल पहला यहाँ पर सही हो जाएगा, दूसरा गलत है। तो रानी जी की बावड़ी रानी नाथावती द्वारा निर्मित एक प्रसिद्ध सीढ़ीदार बावड़ी है। यह बहुमंजिला बावड़ी गजराज की उत्कृष्ट नक्काशी को प्रदर्शित करती है और राजस्थान की धरोहर है, ना कि गुजरात की। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा बूंदी स्थापत्य कला से संबंधित नहीं है? तारागढ़ किला, सुख महल, रानी जी की बावड़ी और हवा महल, ये सारे के सारे किसी एक स्टेट से रिलेटेड नहीं लग रहे। राजस्थान तो तारागढ़ किला जो है बूंदी स्थापत्य कला से संबंधित है, सुख महल बूंदी स्थापत्य कला से संबंधित, रानी जी की बावड़ी बूंदी स्थापत्य कला से संबंधित, लेकिन हवा महल नहीं है बूंदी स्थापत्य कला से संबंधित। तो तारागढ़ किला हो गया, सुख महल हो गया, रानी जी की बावड़ी, ये तीनों जो हैं बूंदी स्थापत्य कला से संबंधित है। बात करें तारागढ़ किला की तो तारागढ़ किले का निर्माण जो है राव राजा बैर सिंह ने चौदह सौ छप्पन फीट ऊंची पहाड़ी पर कब किया था? तेरह सौ चौवन में। मंडपों की घुमावदार छतों, मंदिरों के स्तंभों और हाथियों की अधिकता तथा कमल की आकृति के साथ यह महल राजपूत शैली का एक प्रमुख उदाहरण है। ठीक है, बात करें सुख महल की तो यह एक छोटा दो मंजिला महल है जिसे शासकों द्वारा गर्मियों के मौसम में प्रयोग किया जाता था। जैत सागर झील के तट पर स्थित इस महल का निर्माण राव राजा विष्णु सिंह ने सत्रह सौ तिहत्तर में किया था। बाकी रानी जी की बावड़ी के बारे में तो पता चल ही गया होगा आपको पिछले प्रश्न में। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। इंडिजेन जीनोम परियोजना से रिलेटेड दो स्टेटमेंट है यहाँ पर और बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। देखिए, भारत सरकार के वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद की पहल है इंडिजेन जीनोम परियोजना, जिसे अप्रैल 2019 में प्रारंभ किया गया था। इस परियोजना के तहत 1000 से अधिक लोगों के जीनोम अनुक्रमण का अध्ययन किया गया है।
देखिए इस तरह के प्रश्न मान लीजिए पढ़ा ही नहीं है, बाउंसर मार रहा है, देखा ही नहीं कभी, पढ़ा ही नहीं करंट अफेयर्स में, किसी बुक में नहीं देखा, ठीक है, तो या तो छोड़ दो इनको क्योंकि वन थर्ड की माइनस मार्किंग है, और वरना थोड़ा बहुत रिस्क ले लेना यहाँ नंबर पे, ठीक है। और गलत कहाँ हो सकता है नंबर, पता चला एक हज़ार की जगह एक लाख लिखा पड़ा है, ठीक है, एक लाख लिखा पड़ा है तो एक लाख तो ज़्यादा नंबर हो गया, ठीक है। तो एक आइडिया से इनको करेक्ट कर सकते हैं, तो एक हज़ार फ़िलहाल सही है। अगर कोई बड़ा नंबर होता, एक लाख होता, दस लाख होता, तो गलत करने में सही रहता वो। फ़िलहाल दोनों के दोनों करेक्ट हैं, सी है इसका आंसर। तो समृद्ध आनुवांशिक विविधता के बावजूद भारत की वैश्विक जीनोम अध्ययनों में जो है बहुत कम भागीदारी है। इस अंतराल को भरने की दिशा में वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद द्वारा अप्रैल 2019 में इंडिजेन जीनोम परियोजना को शुरू किया गया, ठीक है। इसलिए पहला वाला करेक्ट हो गया स्टेटमेंट। इंडिजेन जीनोम परियोजना के तहत एक हज़ार से अधिक लोगों के जीनोम अनुक्रमण का अध्ययन किया गया है और हाल ही में इस कार्यक्रम के तहत पूरे देश में एक हज़ार उनतीस स्वस्थ भारतीयों के संपूर्ण जीनोम अनुक्रमण का कार्य पूरा कर लिया गया है, ठीक है। तो एक हज़ार से तो अधिक हो गया ना, एक हज़ार उनतीस तक ले गए, इसलिए करेक्ट हो गया दूसरा वाला स्टेटमेंट भी। अब हम अंतिम प्रश्न की ओर अग्रसर होते हैं। दक्षिण अमेरिका में अवस्थित यह देश पश्चिम में प्रशांत महासागर, पूरब में एंडीज पर्वतमाला के बीच स्थित है। यह उत्तर में पेरू, पूर्व में बोलीविया और अर्जेंटीना, दक्षिण में ड्रेक पैसेज और पश्चिम में प्रशांत महासागर के साथ अपनी सीमा साझी करता है। विश्व के प्रमुख रेगिस्तानों में से एक अटाकामा डेजर्ट इसी देश में अवस्थित है। अब बताइए किस देश की बात हो रही है, किस साउथ अमेरिकी देश की बात हो रही है? पहले तो नीचे देख लो, साउथ अमेरिका के देश हैं सारे के सारे, इक्वाडोर, कोलंबिया, मैक्सिको, चिली। बताइए। देखिए मैक्सिको तो उत्तरी अमेरिका का है, तो सबसे पहले तो इसको ही एलिमिनेट कर दो, दक्षिण अमेरिका की बात हो रही है, ठीक है। तो आंसर क्या है वैसे इसका? इसका आंसर है चिली, ऑप्शन नंबर डी। तो देखिए दक्षिण अमेरिका के दक्षिण पश्चिमी छोर पर स्थित चिली पश्चिम में प्रशांत महासागर, पूरब में एंडीज पर्वतमाला के बीच स्थित एक लैटिन अमेरिकी देश है। चिली विश्व के सबसे लंबे और सबसे संकीर्ण देशों में से एक है, जो कि उत्तर में पेरू, पूरब में बोलीविया और अर्जेंटीना, दक्षिण में ड्रेक पैसेज और पश्चिम में पैसिफिक ओशियन के साथ अपनी सीमा साझी करता है। विश्व के प्रमुख रेगिस्तानों में से एक अटाकामा डेजर्ट उत्तरी चिली में स्थित एक तटीय रेगिस्तान है। चिली की राजधानी क्या है? सेंटियागो।
ये देखिए चिली, यह है चिली, चिली, चिली यह है इसकी कैपिटल यहाँ पर सेंटियागो। पेरू पूरब में, उत्तर पूरब में बोलीविया, ठीक है, पराग्वे अर्जेंटीना, ये शायद प्रश्न पहले भी कराया, ठीक है। और यह है पैसिफिक ओशियन। चलिए, तो ये थे दस इम्पोर्टेंट प्रश्न, इनकी एक बार प्रैक्टिस करके एक बार रिवीजन कर लीजिएगा। धन्यवाद।